हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल स्टूडेंट जॉब सपोर्ट पे दोस्तों यदि आपने एक नया मोवाइल फोन खड़ीदा है और उसमें आप अपने पुराने मोवाइल फोन के इमेल आइडी और पास्वर्ड को नये मोवाइल फोन में लॉग इन करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को कमप्लिट लास्ट तक देखे इस वीडियो में हम लोग आपको step by step गाइड करने वाले हैं कि नये मोवाइल फोन में पुराने मोवाइल फोन के इमेल आइडी और पास्वर्ड को लॉग इन कैसे करेंगे दोस्तों चैनल पे पहली वार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे सब्सक्राइब करने के लिए ये रेड कलर का सब्सक्राइब बटने से दवा दीजे और वेल आइकन दवा के all option amazingly click on perfection और अपको यहाँ पर एक जीमिल का आइकन दिखाए देगा इस इमेल का आइकन पर आप क्लिक करेंगे उसके बाद आप यहाँ पे Gotti option पर click करेंगे फिर आप यहाँ पर add an email address option पर click करेंगे उसके बाद यहाँ पर आप Google search कर लेंगे फिर आप यहाँ पुराने mobile phone का email ID आप यहाँ पे enter करेंगे आप अपना email ID कुछ इस तरह से enter करके next पर click कर देंगे उसके बाद आप यहाँ पर अपने पुराने mobile phone में जो email ID में password डाला हुआ था वो password यहाँ पे fill करेंगे password fill करने के बाद आप next पर click कर देंगे next पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे बोला जा रहा है add phone number अगर आप receive video call और message के लिए चाहते हैं तो आप यहाँ नीचे आएंगे और yes I am in पर क्लिक करेंगे मेरा personal suggestion है कि यह आप yes I am in option को ही select करें आप चाहे तो इसे skip भी कर सकते हैं यहाँ पर मैं yes I am in option select कर रहा हूँ उसके बाद आप यहाँ पर I agree option को select करेंगे फिर आप यहाँ पर mode पर क्लिक करेंगे आप यहाँ accept पर क्लिक करेंगे उसके बाद आप यहाँ पर simply आपका email id और आपका नाम आपको दिखाई देगा और नीचे में आपको take me to gmail option मिल रहा है इस option पर आप क्लिक कर देंगे आपका email id आपके नए mobile phone में login हो जाएगा उमीद करते हैं कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो प्लीज हमारे youtube channel student job support को subscribe करें और इस studio को एक like जरूर करें like से काफी motivation मिलता है मिलते हैं किसी और वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद